तो ये क्वेश्चन है 29 जुलाई EVENING SHIFT से, और यहाँ पर आपको आइडेंटिकल मेटल स्पेयर्स दे रखे हैं ए और बी, जो कुछ दूरी पे हैं और उस वक्त पे जो रिपेल करते हैं उस फोर्स को बोला जाता है F, और ये इस वक्त में हवा में है, ठीक है। और उसके बाद बोला गया है कि एक uncharged आइडेंटिकल स्फीयर जिसे सी बोल रखा है उसको लेके आए और पहले ए के साथ कांटेक्ट में किया, देन बी के साथ, और फाइनली उनके मिड पॉइंट पे रख दिया। और अब आपसे पूछा गया कि सी के ऊपर कितनी फोर्स लगेगी। तो देखिए क्वेश्चन को थोड़ा सा हम डायग्रामेटिकली देख लेते हैं। This is A and this one is B sphere, दोनों आइडेंटिकल हैं। Let us suppose मैंने आइडेंटिकल चार्ज इस पर ले लिया और उस वक्त पर आर सेपरेशन है और बीच में हवा है, तो यहाँ पे जो फोर्स लगेगी उसका मैग्नीट्यूड हो गया के क्यू स्क्वायर बाय आपका आर स्क्वायर, ठीक है। तो ये फोर्स आपको F गिवन है। आपसे बोला गया अब एक थर्ड स्फीयर सी लेके आए, ठीक है, ये ए था और ये बी था, सेपरेशन बिल्कुल सेम है, सी को लाके बीच में रखा है और टच भी किया ऑब्वियसली, उस पर भी हम बात करते हैं। तो ये एग्जैक्टली कुछ ऐसे रखा है, मान लीजिए ये बी था, आइडेंटिकल ही है, मेरे से छोटा बड़ा बन गया बट कोई बात नहीं। देखिए सी को पहले लाया है, ए के साथ टच किया। देखिए सी अनचार्ज था बेटा, जब ए के साथ टच करेगा तो क्यू चार्ज दोनों में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा बिकॉज दोनों आइडेंटिकल हैं। तो क्यू चार्ज जब इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा तो मान लीजिए पहले इसके ऊपर क्यू चार्ज था तो अब क्यू बाई टू होगा और सी के ऊपर भी क्यू बाई टू होगा। लेकिन सी ऐसे ही नहीं रख दिया है, सी को बी के साथ भी टच किया है। तो देखो बी के ऊपर चार्ज पहले क्यू था, जब ये टच करा गया होगा तो टोटल चार्ज क्या हो गया, Q plus Q by two, जो कि होता है थ्री क्यू बाई टू। अब थ्री क्यू बाई टू इन दोनों पे मिला के चार्ज था, अब इनको अलग करेंगे या थोड़ी देर टच करने के बाद तो यही चार्ज दो पार्ट में डिवाइड होगा। तो थ्री क्यू बाई टू का अगर दो हिस्से करूँ तो थ्री क्यू बाई फोर होता है। तो यानी कि सेकंड केस में क्यू बाई टू चार्ज यहाँ ना लिख के हम लिखेंगे इसके ऊपर भी charge three Q by four और सिमिलरली सी बी वाले के ऊपर भी charge three Q by four, ठीक है। तो ये स्टैंडर्ड प्रॉपर्टी है चार्ज के डिवीजन की। हाँ आइडेंटिकल थे तो कोई भी लॉजिक लगाने की जरूरत नहीं, चार्ज इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो जहाँ प्रॉब्लम पहले दोनों पे चार्ज क्यू क्यू की थी, अब क्या हो गया कि एक पे चार्ज क्यू बाई टू, एक पे थ्री क्यू बाई फोर और एक पे भी थ्री क्यू बाई फोर। अब सी के ऊपर आपको फोर्स बतानी है, तो देखिए दोनों ये रिपेल करेंगे सी को। अब क्यू बाई टू का मतलब होता है आधा, थ्री क्यू बाई फोर का मतलब होता है पॉइंट सेवन फाइव, यानी आधे से बड़ा। तो देखिए ये दोनों जब रिपेल करेंगे एक दूसरे को तो ये वाली फोर्स ज़्यादा होगी। फॉर एग्जांपल अगर ये इसे रिपेल करता है तो इस तरफ फोर्स ऐसे लगाता है, ये इसे रिपेल करता है तो इधर जो हम फोर्स का एरो बनाएंगे थोड़ा छोटा बनाएंगे, नेट फोर्स इधर की तरफ ही होगी, क्योंकि देखिए सेपरेशन बराबर है तो टोटली डिपेंडेंस चार्ज के मैग्नीट्यूड पे हो गई। यहाँ पे दोनों का मैग्नीट्यूड ज़्यादा है कंपेरेटिवली टू इन दोनों पेयर का। तो हमने ये आइडेंटिफाई कर लिया कि नेट फोर्स इधर लगी। अब बस हमें वो मैग्नीट्यूड बताना है नेट फोर्स का, लेकिन ऑप्शन को अगर देखिए तो F के साथ ही कंपेयर करना है। तो ये क्वेश्चन क्या है कि आप सॉल्व करेंगे और जो सॉल्यूशन आएगा उसे लास्ट में इसके साथ कंपेयर करके लिखेंगे तो वो भी इन टर्म्स ऑफ F आ जाएगा। तो सबसे पहले हम निकालते हैं, मान लीजिए इसको हम बोल देते हैं ये है एफ सी ए, इस वाली फोर्स का नाम है एफ सी पे, जो बी की वजह से लग रही है। तो जब हम यहाँ पे ऐसे कैलकुलेट करते हैं, मान लीजिए हम एफ सी बी कैलकुलेट करते हैं तो वो एक्सप्रेशन होगा के कांस्टेंट और इन दोनों के चार्जेस का मैग्नीट्यूड तो देखो three Q by four, three Q by four, यानी कि nine Q square by four, ठीक है। अब सेपरेशन आर बाई टू है तो उसका स्क्वायर भी होना है, तो वो हो जाएगा आर स्क्वायर और यहाँ पर फोर। तो देखो ये ऐसे ही कट सकता है, ये हो गया आपका K nine K Q square by R square, ठीक है। तो हमारे पास एफ सी बी आ गया। अब एफ सी बी के बाद एफ सी ए, तो सी और ए के बीच में, तो वहाँ सी और ए के बीच में हम देखते हैं चार्ज क्यू बाई टू और थ्री क्यू बाई फोर है, तो पहले हम एक्सप्रेशन लिख लेते हैं के, दोनों चार्ज की मल्टीप्लाई करनी है three Q square by eight, three Q square by eight, और अगेन आर बाई टू इनका सेपरेशन है तो आर बाई टू का स्क्वायर, तो आर स्क्वायर और यहाँ पर फोर, यहाँ दोबारा देख सकते हैं फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, तो ये बन गया आपका के थ्री क्यू स्क्वायर और यहाँ पे नीचे टू आर स्क्वायर. अब हमें पहले एनालिसिस से पता चल गया है कि एफ सी बी बड़ा है, एफ सी बी में से एफ सी ए घटा देंगे, तो ना अगर हम इन्हें माइनस करें तो देखिए क्या रिजल्ट आता है। एफ सी बी को हम माइनस कर देंगे एफ सी ए से, क्योंकि डायरेक्शन अलग अलग है। वेक्टर के तरीके से माइनस कर सकते हैं बिकॉज लीनियर वेक्टर जब होते हैं तो एडिशन बिल्कुल एल्जेब्रिक तरीके से ही हो जाता है। अब आप यहाँ पे देखिए एफ सी बी को आप लिखेंगे के क्यू स्क्वायर को बेटा कॉमन ले लो, K Q square by R square, दोनों ही टर्म से मैं कॉमन ले रहा हूँ। यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर ऊपर है नाइन और नीचे वाले के लिए है थ्री बाय टू, ठीक है। आई थिंक यही है, यहाँ पे और कोई एक्सप्रेशन नहीं है। Four nine Q square by, अच्छा यहाँ पे एक चीज़ देखिए नाइन क्यू स्क्वायर और ये फोर फोर जा सिक्सटीन होना था, ठीक है। तो यहाँ पे एक आई थिंक ये गलती हुई है, यहाँ पे सिक्सटीन आता तो ये फोर वन जा फोर और यहाँ पे एक फोर टर्म रहती, तो हमारा उससे सॉल्यूशन में क्या फ़र्क पड़ता, नाइन बाय फोर है ना, तो यहाँ पे भी हमें फोर लिखना पड़ता, ठीक है। देखिए क्यों आया ये three Q, three Q into three Q nine Q square और नीचे फोर इंटू फोर सिक्सटीन, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से हमने लिख लिया। अब हमें बस जस्ट समराइज से सॉल्व करना है। K Q square by R square को तो हम F लिख सकते हैं, बाकी ये टर्म सॉल्व करते हैं हम। देखिए मैं यहाँ ऐसे ऐसे सॉल्व कर लेता हूँ, ये आ गया आपका K Q square by R square. अब यहाँ पे इस टर्म को सॉल्व कर रहे हैं, देखिए एलसीएम ले लेता हूँ, यहाँ फोर आ गया इन दोनों का, यहाँ पे नाइन माइनस यहाँ पे टू टू जा फोर तो थ्री टू जा सिक्स, तो बेसिकली ये आ गया आपका नाइन माइनस सिक्स यानी कि थ्री बाय फोर। तो देखिए इसको ऐसे लिख सकते हैं के क्यू बाय स्क्वायर जो है बेटा उसकी जगह पे तो F लिख सकते हैं, तो ये हो गया F, और इस टर्म को क्या बोला हमने थ्री बाय फोर। तो ये जो नई फोर्स आई है इन दोनों के बीच में, जिसको हम ये F C B minus F C F dash बोलेंगे, वो है तीन बटे चार F के बराबर। तो यहाँ पे देखो ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो आपको I think बिल्कुल आसानी समझ में आ रहा है। एक कन्वेंशनल क्वेश्चन है, चार्जिंग बाय जिसे कहते हैं कंडक्शन, तो ये एक स्टैंडर्ड प्रॉब्लम है, लेकिन आ जाती है जेईई मेंस में। अब देखिए अगला क्वेश्चन है JEE Main 29 जुलाई को। ये क्वेश्चन जो है एक स्टैंडर्ड और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर गॉस लॉ का इस्तेमाल होगा, लेकिन ये आइडेंटिफाई करना कि इसको कैसे अप्रोच करेंगे, ये एक अपने आप में एक यूनिकली आपको डिफाइन करना पड़ेगा। देखिए आपको क्वेश्चन में गिवन है कि स्फेरिकल सिमेट्रिक charge distribution है। जब भी ऐसे इस तरीके का charge distribution आ जाए, आप इक्वेशंस को देखिए, इक्वेशंस में जो भी charge density होगी, देखिए सबसे पहली बात ये एक, एक इंसुलेटेड बॉल होगी, इसके अंदर भी चार्ज है, ये कोई शेल नहीं है कि चार्ज सरफेस पे ही है, अंदर भी चार्ज है, और उस चार्ज की वेरिएशन यानी वो चार्ज कैसे इसके अंदर फैला हुआ है उसकी इक्वेशन ये दे रखी है। अब ये इक्वेशन अंग्रेजी में लिखा है स्फेरिकल सिमेट्रिक, आपको मैथमेटिकली भी पता होना चाहिए कि कोई भी इक्वेशन charge distribution की अगर वो फंक्शन है आर का, फंक्शन यानी उसके फॉर्मूले में आपको आर दिख रहा है, छोटा वाला आर, ये छोटा वाला आर क्या है जो यहाँ से मेजर होता है, देखिए ये आर है, यहाँ तक जाते जाते ये कैपिटल आर ही बन जाता है, यानी जीरो से स्टार्ट होता है और रेडियस तक चला जाता है। अगर इस पर डिपेंड करता है तो उसको स्फेरिकल सिमेट्रिक ही बोलते हैं। अब इसकी खासियत क्या है इस मैथमेटिकल एक्सप्रेशन की? इस मैथमेटिकल एक्सप्रेशन की खासियत है कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो इस तरीके से बनेगी, electric field due to spherical charge distribution, spherical charge distribution is fixed at, ऐसे लिख देता हूँ, एट फिक्स्ड आर. यानी अगर आपका एज लॉन्ग एज ये आर फिक्स है तो जो भी इसके आसपास फील्ड बनेगी जब तक आप आर फिक्स रखेंगे और पूरा घूम जाइए 360 डिग्री, ठीक है, मतलब मल्टीपल थ्री डी फिगर है ना, ये स्पेयर है, तो आपको इलेक्ट्रिक फील्ड फिक्स मिलेगी। अब इसका बेनिफिट हम गॉस लॉ के तरीके से उठा सकते हैं। देखिए हमसे पूछा भी इस क्वेश्चन में यही गया है कि आप एक ऐसे पॉइंट पे जो कि कैपिटल आर से छोटा है, यानी इनसाइड दिस सेल, आपको बतानी है इलेक्ट्रिक फील्ड। तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड के कुछ एक्सप्रेशन दे रखे हैं, तो यहाँ पे मैं यहाँ लिख देता हूँ फॉर फिक्स्ड आर, ठीक है, मैंने यहीं पे लिख दिया। अब देखिए यहाँ पर गॉस लॉ अगर हम लगाते हैं कि इस क्वेश्चन को कैसे हम सॉल्व करेंगे बाय गॉस लॉ, तो गॉस लॉ सिमेट्रिकल केसेस में बहुत ही यूजफुल है। हम जानते हैं वो होता है E dot D S E dot D S is equal to Q enclosed by epsilon. अब क्योंकि स्फेरिकल सिमेट्री है और एक फिक्स आर पे आर electric field की वैल्यू भी फिक्स होगी, तो बच्चों अब इसमें से ई जो है बाहर निकाला जा सकता है। और जो स्फेरिकल सिमेट्रिक electric field की प्रॉपर्टी है कि जो एरिया वेक्टर बनेगा, यहाँ पे आप जो भी गॉसियन सरफेस बनाएंगे यूजुअली वो स्फेरिकल ही आपको बनानी पड़ेगी, तभी आप इंटीग्रल सॉल्व कर सकते हैं। तो डी एस वेक्टर और जो आपकी electric field है उसके बीच में हमेशा एंगल वो जीरो ही मिलेगा आपको, जैसा कि जनरली डेरिवेशन में होता है। ध्यान रखिए ये electric field अब इस एक्सप्रेशन से बाहर इसीलिए आ पा रही है क्योंकि ये स्फेरिकल charge distribution है, यानी कि अब मैं E dot D S cos zero करके बंद करूंगा, मैं ई को बाहर लिख सकता हूँ, ये बचेगा इंटीग्रेशन कुछ ऐसा Q enclosed by epsilon naught, तो जो कि बन जाएगा कि ये डी एस वेक्टर क्या होगा, जिस भी जिस भी जगह पे आप कोई सरफेस बनाएंगे, ठीक है, जहाँ पे भी आपको निकालना है, तो ये जो डी एस गॉसियन सरफेस आपने बनाई इसका होगा area four pi r square. तो ये electric field का जो जनरल एक्सप्रेशन बन गया वो है Q enclosed by four pi r square by epsilon naught. ये फोर पाई आर स्क्वायर आया इस डी एस के लिए। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, आपको लग रहा होगा बिल्कुल पॉइंट चार्ज जैसा है, तो देखिए स्फेरिकल सिमेट्री में इसीलिए पॉइंट चार्ज वाले फॉर्मूले भी वैलिड है। आपने देखा होगा जब भी क्वेश्चन आता है पॉइंट चार्ज का या फिर क्वेश्चन में लिखा होता है दो शेल हैं, तो हम बिल्कुल बेधड़क पिछले क्वेश्चन में हमने कूलम्स लॉ लगा दिया, क्योंकि पॉइंट चार्ज और स्फेरिकल सिमेट्रिक चार्ज दोनों पे कूलम्स लॉ वैलिड है। यहाँ पे हमारा गॉस लॉ से भी रिलेशन कुछ वैसा आ गया। अब इस एक्सप्रेशन का इस्तेमाल करना है इस तरीके के क्वेश्चन में। यहाँ क्वेश्चन में ये फंक्शन कुछ और है, ये कुछ भी हो सकता है। देखिए आप ऐसे भी दिया हो सकता है rho is equal to alpha by r square, भाई रो फंक्शन है आर तब भी ये फॉर्मूला वैलिड है। कुछ भी दे सकता है रो रूट आर तब भी ये वैलिड है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ ये वैरायटी चेंज होती जाएगी, कंसेप्ट यूनिकली यही रहने वाला है। अब देखिए सॉल्व देखते हैं इससे सॉल्व कैसे करेंगे। सबसे पहले हमें निकालना है, यानी अगर हमें पता चल जाए किसी भी क्वेश्चन में क्यू इनक्लोज तो हम आराम से कर लेंगे। अब देखो यहाँ पे जरा देखो कि क्यू इनक्लोज निकालने का तरीका क्या है। हम जानते हैं यहाँ पे charge density जो है वॉल्यूम पे डिफाइंड होती है, तो rho is equal to D Q by D V. अब ये वी क्या है, वॉल्यूम एलिमेंट, तो यहाँ पे डी क्यू अगर मैं बोलूँ तो बेटा वो हो जाएगा रो डी वी, और अगर मैं बोलूँ कि पूरा पूरा चार्ज बताना है तो आप इंटीग्रेट करेंगे प्रोवाइडेड जिस रेंज में आपको चार्ज निकालना है, तो ये आपको मिल जाएगा क्यू इनक्लोज्ड और यहाँ पे जो भी पर्टिकुलर रेंज होगी रो डी वी। अब यहाँ पर इस फॉर्मूले को ज़रा हम देखते हैं। फॉर एग्जांपल आपको इनसाइड निकालना, यानी इनसाइड फील्ड निकालनी, तो जब भी आप इनसाइड की बात करेंगे तो क्यू इनक्लोज निकालने के लिए आपकी जो लिमिट होगी, देखिए इनसाइड चार्ज कहाँ पे होगा, मान लीजिए आप कहते हैं यहाँ पे इसने बोला आपको फील्ड निकालने के, तो आप यहाँ पे ऐसे गॉसियन सरफेस बनाएंगे और इस गॉसियन सरफेस को बनाने के बाद आप एक्सपेक्ट करते हैं कि जो चार्ज इस रीजन में आए, ठीक है, मैं उसी चार्ज को लूँ, इस रीजन में जो भी चार्ज आए मैं उसी चार्ज को लूँ। तो वो कैसे मिलेगा? आप आप लिखेंगे Q enclosed is equal to integration zero से छोटे आर तक रो डी बी, ठीक है। और अगर ऐसे ही आउटसाइड के लिए करना हो तो भी आप ऐसे लिखेंगे। अब देखिए आउटसाइड जब आप जाएंगे बेटा, आउटसाइड के लिए आपको क्यू इनक्लोज चाहिए, तो इस रेंज के बाद, इस आर डिस्टेंस के बाद तो कुछ भी नहीं है, मतलब चार्ज तो नहीं है, अब तो वैक्यूम शुरू हो गया या कोई भी मीडियम शुरू हो गया, तो टोटल चार्ज की जो मैक्सिमम लिमिट है वो आर तक ही है। तो आउटसाइड के लिए जो क्यू इनक्लोज निकाला जाता है हमेशा, वो निकाला जाता है जीरो से लेके capital R rho D V, ठीक है। तो आप देख रहे हैं इनसाइड के लिए छोटा आर और आउटसाइड के लिए मैक्सिमम बड़ा आर, क्योंकि उसके बाहर चार्ज है ही नहीं। तो इन दोनों मेथड से आपको इनसाइड या फिर टोटल चार्ज पता चल जाएगा। अब बात आई इस डीवी के ऊपर। ये डीवी है क्या है? स्मॉल वॉल्यूम एलिमेंट। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे स्मॉल वॉल्यूम एलिमेंट। अब देखिए इसके ऊपर बात करते हैं अभी फ़िलहाल, क्योंकि हमसे इनसाइड के लिए पूछा है, हम इस चीज़ में ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है, आउटसाइड वाले मैंने आपको हिंट दे दिया। देखो हम क्या करेंगे, जैसे इनसाइड हमें बताया तो हमने ये बनाई एक गॉसियन सरफेस, ठीक है। अब इसका हमने क्या कहते हैं, गॉसियन सरफेस नहीं है ये, बेसिकली हम अभी चार्ज कैलकुलेट कर रहे हैं, तो हमने एक छोटा सा रीजन लिया है यहाँ पर, ये रीजन है आपका छोटा सा, इसमें देखिए एक छोटी सी हमने जो है जिसे कह देते हैं एक स्पेयर के अंदर शेल बनाई है जिसकी अपनी एक थिकनेस है। अब इसके अंदर कितना चार्ज आएगा, ये छोटा एलिमेंट जो वॉल्यूम का वो कैसे निकाला जाएगा। इसका बेटा अपना जो सरफेस एरिया है किसी शेल का क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. हम फाइंड कर रहे हैं कि चार्ज कितना होगा इतने से, अगर एक सेल का एलिमेंट हम बना रहे हैं ना। अब इसकी थिकनेस कितनी है, हमने थिकनेस इसकी लिए डी आर, देखो ये दिखा रखी है मैंने, छोटा सा लिखा हुआ है यहाँ पर, ये रही इसकी थिकनेस, ठीक है। इसकी थिकनेस कितनी है उसे मैंने यहाँ डिफाइन कर रखा है। तो ये हो गया एरिया, ये हो गई उसकी थिकनेस। तो देखिए एरिया की यूनिट मीटर स्क्वायर और थिकनेस की बन गई मीटर, तो ये बेसिकली वॉल्यूम ही हो गया। तो इस पूरी क्वांटिटी को डीवी बोलते हैं। तो हम यहाँ पर इन इस तरीके के स्फेरिकल सिमेट्रिक क्वेश्चन में, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार रिपीट होते हैं, मैं आगे भी ऐसे ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन करने वाला हूँ आपको समझाते हुए क्यों क्यों इनक्लोज्ड में यहाँ पे बेटा रो और डीवी की जगह आएगा four pi r square d r. ये इंटीग्रेशन जीरो से जिस रेंज तक आप जा रहे हैं, जो कि ऑब्वियस सी बात है, ये जो आर है ये लेस देन कैपिटल आर ही है, इनसाइड की बात कर रहे हो। अब बस आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, लग रहा होगा आपको बड़ा, लेकिन ये कुछ भी नहीं करना होता एग्जाम में, हमें बस ये मेमोराइज करना और सीधा ये फॉर्मूला, यानी पहला स्टेप हमारा ये होगा ठीक है, बोर्ड में ये सवाल आता नहीं है, सीधा एनसीईआरटी या कह दीजिए JEE MAIN का ही क्वेश्चन है। तो पहला स्टेप ये और दूसरा ये, बाकी सब आपके एक्सप्लेनेशन के स्टेप थे। अब बस आप रो जो आपको गिवन है उसे यहाँ पे पॉइंट आउट करो, आपका काम हो गया। जैसे हमें गिवन है रो की value, rho is equal to rho naught तीन बाय चार माइनस आर बाय आर, ये मैंने अपने लिए लिख लिया, आप लोगों को वहाँ दिख ही रहा होगा फंक्शन, ठीक है। अब यहाँ पर इसको वैल्यू को हम यहाँ इंट्रोड्यूस करेंगे और अपना क्यू इनक्लोज निकालेंगे। तो देखिए क्यू इनक्लोज क्या हो गया आपका, आ, रो की जगह हमने ये सब वैल्यू डालनी है तो रो नॉट बाहर आ जाएगा बेटा, और फोर पाई भी बाहर आ सकता है। इसके बाद इंटीग्रेशन करेंगे हम, ठीक है, यहाँ पे थ्री बाय फोर लिखा मैंने और आर स्क्वायर डी आर अंदर बचा है बस, ठीक है। तो यहाँ पे आर स्क्वायर डी आर, फिर अगली क्वांटिटी है minus integration R by capital R और again R square R square by D R बचा है, ठीक है। तो ये दोनों ही इंटीग्रेशन जीरो से लेके स्मॉल आर तक हैं, जीरो से लेके स्मॉल आर तक। अब क्या करता हूँ मैं इसे सॉल्व कर रहा हूँ यहाँ पे। देखिए रो नॉट फोर पाई, यहाँ पे थ्री बाय ये, अब क्योंकि ये रो नॉट फोर पाई दोनों ही क्वांटिटी के साथ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा बस ये मिस्टेक से बचना है आपने। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, थ्री बाय फोर बेटा बाहर ऐसे कैसे आ जाएगा, आर स्क्वायर डी आर का इंटीग्रेशन बहुत बार क्या होगा, R cube by three, R cube by three minus करूँगा, यहाँ पे आर क्यूब बाय आर है, आर क्यूब बाय आर का मतलब क्या हो गया, देखो वन बाय आर तो कांस्टेंट है बेटा, वो तो बाहर आ जाएगा। आर क्यूब का मतलब आर की power four by four, integration of R cube D R का मतलब आर की पावर फोर बाय फोर, ठीक है। तो ये हो गया। अब यहाँ पे देखिए ये वैल्यूज ऐसे काट दें, थ्री से थ्री कट गया, यहाँ कुछ कटने वाला है नहीं। अब जरा ध्यान से देखो, फोर एक कॉमन बाहर आ सकता है और आर क्यूब कॉमन बाहर आ सकता है, तो मैं देखो यहीं कर देता हूँ ताकि हमारे पास स्पेस बचे। रो यहाँ से फोर पाई और यहाँ से फोर कॉमन, और सिमिलरली यहाँ से मैं आर क्यूब कॉमन ले रहा हूँ बेटा। आर क्यूब कॉमन लेते ही मेरे पास यहाँ बचा, अ, वन माइनस और आर क्यूब आ गया है कॉमन, तो यहाँ पे आर और फोर भी आ चुका है, आर बाय कैपिटल आर। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि मेरे पास अब rho four naught by four, ये फोर से फोर भी कट जाएगा, तो rho pi naught R cube ये मेरे पास क्यू इनक्लोज्ड आ गया। अब मुझे क्या करना है, जस्ट मुझे पता है कि ई निकालने के लिए स्फेरिकल सिमेट्री, यहाँ पे ई इनसाइड ही निकाल रहे हैं, होता है फॉर्मूला क्यू इनक्लोज्ड, यहाँ ले जाते हैं हम by four pi R square epsilon naught. तो मैं यहाँ पे क्यू इनक्लोज की जगह क्या लिख रहा हूँ, मेरे को बस ध्यान से rho naught pi R cube और यहाँ पे ब्रैकेट, यहाँ पे one minus R by R, और अब मेरे को नीचे लिखनी है ये term four pi R square by epsilon naught, ठीक है। मेरे आर को ज़रा ध्यान से देखना, पाई लगता है कई बार। अब ये पाई से पाई कट गया, यहाँ पे रो नॉट, और ये आर स्क्वायर से ये कट गया, ये हो गया rho naught R four epsilon naught one minus R by. तो कोई भी एक्सप्रेशन देखो, रो नॉट के साथ आर है, नीचे फोर और one minus R by R. I think ये देखिए आप ऑप्शन, ये रहा ऑप्शन नंबर सी। अगर दोनों एक साथ दिख पाए आपको इस बोर्ड में तो देखो थोड़ा थोड़ा दिख रहा है एक टाइम पे, ये option number C exactly match कर रहा है हमारे ऑप्शन से, ठीक है। मैं फिर एक बार समराइज कर दूं, इसमें ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। पहला स्टेप ये होगा, अगर आप ये सब मिटा दो तो पहले के बाद दूसरा स्टेप ये है। और एक और चीज़ नोटिस करो कि जब भी जब भी इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो यहाँ पे एक रिजल्ट मैं आपको लिख देता हूँ कि अगर रो फंक्शन, रो की जो पावर है वो आर की पावर एन पे डिपेंड करती हैं, ठीक है, तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड इनसाइड होगी वो आर की power N plus one variation पे आएगी, ठीक है, और ई आउटसाइड जो होगी वो हमेशा वन बाय आर स्क्वायर की वेरिएशन दिखाएगी। अभी भी आप चेक करो आपके जो फाइनल सॉल्यूशन में, मान लीजिए हमने तो दिखाई दिया आपको, ये रहा आपका सॉल्यूशन, यहाँ जरा आर की पावर काउंट करो, R into R, R square हो रहा है ना, गिवन आपको आर की पावर एक थी तो सॉल्यूशन में आर की पावर टू आएगी। अब यहाँ पे क्योंकि सारे सॉल्यूशन में थी तो हम चेक नहीं कर सकते थे, लेकिन अगर कभी कोई एमसीक्यू में ऐसा क्वेश्चन आ जाए जहाँ पे आर की पावर ही ज़्यादा दे रखी है तो आप इस ट्रिक से भी वेरीफाई कर सकते हैं। और अब आपका होमवर्क है कि आप इलेक्ट्रिक फील्ड आउटसाइड निकालिए, टेक्निक यही रहने वाली है, बस इंटीग्रेशन में क्या फ़र्क आएगा कि ये इंटीग्रेशन जो पहले चार्ज इनक्लोज का जीरो से छोटे आर तक जा रहा था, ये जीरो से कैपिटल आर तक जाएगा। और वेरीफाई करिए कि बाहर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो करनी चाहिए। तो होपफुली आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। इसी तरीके के और वीडियो हम लाते रहेंगे। धन्यवाद।